Welcome back to a new recipe. आज हम घर में फटाफट से बटर नान बना लेते हैं। इसे बहुत ही इजी है बनाना। एक बार आप बनाएँगे तो फिर आप इसे बार बार घर में बनाएँगे क्योंकि ये बहुत ही अच्छी बनती है, बाज़ार से भी अच्छी। पीछे से भी आप इसका लुक देख लीजिए। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है आधी कटोरी हल्का गर्म दूध, आधी छोटी कटोरी चीनी और ये इंस्टेंट यीस्ट पाउडर। मैंने हर चीज़ आपको कटोरी से ही बताई है क्योंकि आपको कोई भी डाउट ना रहे कि कितने ग्राम है, क्या है। तो यहाँ मैंने एक प्याले में दूध डाल दिया, नीम गर्म, उसमें हम डालेंगे चीनी, दो चम्मच है और दो चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है यीस्ट पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप यहाँ पे नमक का यूज़ मत कीजिएगा, आप चीनी का यूज़ कीजिएगा क्योंकि नमक जो होता है हमें कोई भी चीज़ों को राइस करने में प्रॉब्लम करता है। इसे ढक के दस मिनट रख देंगे। दस मिनट के बाद देखिए कितना अच्छा सा हमारा ईस्ट फूल चुका है, यानी राइस हो चुका है। आप इसे खुद देख सकते हैं कितना ये फॉर्मी सा हो गया है। किसी भी चीज़ को बनाने से पहले आप इस बार इस स्टेप को ज़रूर कीजिएगा, ईस्ट को ज़रूर राइस कीजिएगा ताकि आपके सभी सामान ख़राब ना हो। यहाँ मैंने एक बड़े प्याले में देखिए मैदा लिया है, ये 250 ग्राम मैदा है। इसे एक बड़े से हम बर्तन में डाल देंगे। उसके बाद अब यहाँ पे हमें डालना है नमक। नमक को मैदे को पहले अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद ही हमें यहाँ पे यीस्ट पाउडर, यीस्ट वाला मिक्सचर डालना है। यहाँ मैंने डाला है उसी कटोरी से कटोरी रिफाइंड तेल। उसके बाद मैंने जो यीस्ट वाला मिक्सचर बनाया था उसे भी डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये बहुत ही अच्छे से बन के रेडी होती है। नान बाज़ार से भी अच्छी लगती है। अब जब गर्मा गर्म तवे से उतरती है तो फिर क्या ही कहना। इसे बनाने में बहुत मेहनत नहीं है, बस आपको एक बात का ख्याल रखना है कि जब आप किचन में काम करने जाते हैं ना तो उस टाइम आप इसे गूंद के रख दीजिए इस डो को। उसके बाद सब काम करने के बाद, यानी जो भी आपको खाना बनाना है, चावल, दाल, सब्ज़ी, सालन जो भी बनाने के बाद लास्ट में रोटी बनती है, ज़्यादातर लोग लास्ट में ही बनाते हैं। तो आप इसको एक बार डो लगा के रख दीजिए ढक के, उसके बाद आप सब काम कीजिए। काम करने के बाद लास्ट में आप इसको बना लीजिए। तो बस इसको एक घंटे से डेढ़ घंटे के लिए हमें छोड़ना होता है। तो देखिए अच्छे से मैंने इसमें पानी डाल के अच्छे से गूंद लिया है। इसे हम रख देंगे किसी भी सरफेस पे, प्लेन सरफेस पे। अब इसे हमें स्ट्रेच कर करके पाँच मिनट गूंदना है। ज़्यादा भी बहुत ही मेहनत नहीं करना है क्योंकि हमने जो ईस्ट डाली है ना, उससे खुद ही अपने आप अच्छे से राइज हो जाएगा। पाँच मिनट इस तरह से हमें स्ट्रेच कर करके गूंदना है। जब इस तरह से आप स्ट्रेच करते रहेंगे ना तो उससे क्या होगा कि हमारा बहुत ही डो जो स्टिकी सा है वो बहुत ही एकदम स्मूथ सा हो जाएगा, नॉन स्टिकी हो जाएगा, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं होगा। देखिए कितना अच्छा सा हमारा डो अच्छे से रेडी हो चुका है। अब एक उसी बर्तन में मैंने तेल लगा के रखा हुआ तो उसमें रख देंगे अपने डो को। ऊपर से भी हम इसमें लगा देंगे थोड़ा सा तेल और साइड में भी लगा देंगे ताकि जब ये राइज हो तो ये चिपके नहीं हमारे इस बाउल में। इसे ढक के आप अपने सभी कामों को कर लीजिए। मैंने सालन बनाया, चावल बनाया, दाल बनाया, बर्तन धुला, किचन की सफाई किया। देखिए उतनी देर में हमारा डो कितने अच्छे से राइज हो चुका है। इसको एक बार फिर से इसकी एयर को निकालने के बाद इस तरह से हमें इसके पेड़े बना लेना है। अब ज़रूरी नहीं कि इसी स्टाइल से आप पेड़े बनाएं, आप किसी भी स्टाइल से इसका पेड़े बना लीजिएगा।
मैंने बस ऐसे ही वीडियो के लिए थोड़ा स्टाइल मारा है। उसके बाद देखिए सूखे मैदे की हेल्प से हमें इसको पेड़े बना के रख लेना है। मैं यहाँ पे तीन नान बना के आपको दिखाऊँगी। बाकी 250 ग्राम यानी जिसे हम पा भर बोलते हैं, उससे हमारी लगभग आठ, सात से आठ नान बन के रेडी हो गई थी। तो आप खुद ही जोड़ लीजिए कि कितनी सस्ते में हमारी ये नान बन के रेडी हो रही है। तो मैं यहाँ पे तीन आपको लोई बना के दिखा रही हूँ कि ये बहुत ही बहुत ही सेटिस्फाइड काम होता है। आप जब इसे करेंगे ना, अगर आपको खाना बनाने में इंटरेस्ट है ना तो आप इसको करने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो देखिए इस तरह से हमें पेड़े बना लेना है। अब हमें इसे बेलना है। सूखे मैदे की हेल्प से हमें इसको बेलना है। मैंने यहाँ मैदा लिया, चाहे तो 200 ग्राम मैदा और थोड़ा सा आप इसमें 50 ग्राम आटा भी ले सकते हैं, उससे भी अच्छी बनेगी। और आप देखिए इस तरह से हमें बेलना है। बेलने के बाद आपको इसके ऊपर जो भी लगाना आप लगाइए। थोड़ा पहले हम बड़ा करेंगे, इसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़ी कलौंजी, यानी जिसको कि कहते हैं मंगरेला। उसके बाद थोड़ी कटी हुई हम डाल देंगे धनिया। अगर आप चाहें तो यहाँ पे लहसुन भी डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो उसकी आप यहाँ पे काली तिल भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें बेल के साइड में रख देना है। जब आप इसको अच्छे से रेस्ट देते हैं ना तो उससे क्या होता है कि हमारा जो मैदा है इतना स्मूथ हो जाता है कि हमारे जो मैदे को बेलने में हमें थोड़ा सा भी मेहनत नहीं लगती। देखिए कितने अच्छे से हमारा ये नान बेल रहा है अच्छे से। आप एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसे बनाना बेहद आसान है। बस आपको थोड़ा टाइमिंग की बात होती है, थोड़ा आप काम करने के पहले इसे कर लीजिए। मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि इसमें कोई मेहनत ज़्यादा नहीं है, बस आपको टाइमिंग थोड़ा देखना होता है कि आप सब काम करने के पहले इसका आटा लगा के छोड़ दीजिए, उसके बाद आप इसको बनाइए। देखिए आप चाहे तो इस तरह बेल के भी आप रख सकते हैं सभी को, उसके बाद भी आप तवे पे अच्छे से बना सकते हैं। और इसके लिए हमें कुछ ट्रिक और ट्रिप्स को फॉलो करना होता है, बाकी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इसके लिए हमें नॉन स्टिक तावा नहीं चाहिए, मतलब कि हमें नॉन स्टिक तवे पे इसे नहीं बनाना है, वरना ये नहीं बनेगी। और दूसरी बात का ध्यान रखना है कि हमारा जो ये देखिए तावा है अच्छे से गर्म होना चाहिए। जैसे हम पानी डालें तो अच्छे से इसका पानी गायब हो जाना चाहिए। अब हमें एक और बात का ध्यान रखना है कि पीछे के सरफेस पे हमें बहुत ही अच्छे से पानी लगाना है। मैंने जो यहाँ पे बेल के रखी हुई naan, उसमें बहुत ही अच्छे से पानी लगाना है। तवा हमारा एकदम गर्म है, मीडियम फ्लेम पे हमें इस तरह से डाल देना है पानी लगा के, और हाथों से हमें थोड़ा इस तरह से इसको प्रेस कर देना है ताकि हमारी जो नान है अच्छे से चिपक जाए। दूसरी बात कि ये बहुत ही ज़्यादा एकदम गोल सी फूल ना जाए। तो देखिए एक बार पकने के बाद जब बबल बबल आने लगे तो मीडियम फ्लेम पे हमें इस तरह तवे को उल्टा करके हमें हल्का हल्का सा सेकना है। उसके बाद जब चारों तरफ से हल्का हल्का सिक जाए तो हाई फ्लेम करके थोड़ा सा कलर के लिए हमें इसको फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर देना है। और हाँ, इस रेसिपी के लिए हमें हैंडल वाले तवे का ही यूज़ करना है, उसी से हमारी नान है बहुत ही अच्छे से बन के रेडी होगी।
अगर आपके पास हैंडल वाला तवा नहीं है तो आप इसे नहीं बना सकते। तो देखा कितना अच्छा सा हमारा naan बन चुका है। धीरे से इसको निकाल लेंगे किसी भी चीज़ के हेल्प से। अब इसी तरह हम बाकी naan को भी बना लेते हैं। इस तरह से हम naan के पीछे वाले सरफेस पे अच्छे से एकदम हम पानी लगाना है। पानी लगाने के बाद ही हमें इसके तवे पे डालना है। और देखिए, अगर आपके तवे पे कोई चिकनाई है तो आप उसको ज़रूर साफ़ कर लीजिएगा, क्योंकि चिकनाई वगैरह लगी होगी, ग्रीस वगैरह, तो आपका जो naan अच्छे से बन नहीं पाएगा। दूसरी मैंने naan लगा दी है, तब तक मैं पहली वाली naan पे बटर लगा देती हूँ अच्छे से। अब इस जगह पे घी भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं बटर नान बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे बटर का यूज़ कर रही हूँ। तब तक देखिए मेरी दूसरी naan में बबल आ गया है। अब इसे भी हम इस तरह से पलट के देखिए कितने अच्छे से हमारी naan फूल रही है। आप इसको लाइव देख सकते हैं। देखिए अब एक बार आप जब बनाएंगे ना तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा इसको बनाने में। तो इस तरह से हमें तवे को उल्टा करके पहले स्लो फ्लेम पे हमें अच्छे से पकाना है सभी तरफ से। फिर जब पक जाएगा तो उसमें हम इस तरह से थोड़ा सा फ्लेम को हाई करके कलर दे देंगे। हमने जो चीनी डाला था ना, उससे भी बहुत ही अच्छा सा कलर इस पे आता है, कैरमलाइज था। तो देखा कितना अच्छा सा naan बन के रेडी हो चुका है। आप भी फटाफट से इसे घर में ज़रूर बनाइएगा और इन्जॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनती, बाज़ार से भी अच्छी।
रेसिपी अच्छी लगी हो तो ये सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बराबर पे जो बेल का आइकन है उसे दबाने से मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी। वीडियो अच्छी लगती हो तो थम्स अप दें।